सो हेलो डियर स्टूडेंट्स, हम पढ़ रहे थे क्लास टेंथ हिस्ट्री का सेकंड चैप्टर जो बहुत ही इंपॉर्टेंट है सेकंड टर्म के लिए, वो था Nationalism in India. और इस Nationalism in India में मैं थोड़ा सा आपको रिकैप करवा रहा हूँ। डेफिनेशन देखा, डेफिनेशन के बाद में हमने, अ, ये देखा कि इंडिया के अंदर Nationalism कैसे आया। प्रीवियस आई थिंक हम चार पॉइंट्स पढ़ चुके हैं, चार लेक्चर्स इसके देख चुके हैं। फर्स्ट वर्ल्ड वॉर के अंदर पार्टिसिपेशन हमने देखा और इसके बाद हम आ गए थे सत्याग्रह कुछ मूवमेंट्स के ऊपर, जब गांधी जी लौट के आए थे भारत में। इंडियन नेशनल कांग्रेस के बारे में भी जो जुड़े हुए क्वेश्चंस आते हैं वो हमने देखे थे। महात्मा गांधी से जुड़े हुए सत्याग्रह के बारे में भी हमने डिस्कस किया, कैसे उन्होंने साउथ अफ्रीका में सत्याग्रह मूवमेंट किया था, उसके बाद में फिर इंडिया के अंदर क्या होता है सत्याग्रह मूवमेंट, ये भी हम डिस्कस कर चुके हैं ऑलरेडी। सत्याग्रह मूवमेंट दो मैंने आपको बताए थे, मतलब तीन बताए थे, स्पेशली चंपारण, खेड़ा एंड अहमदाबाद। हमने चंपारण देखा कि कैसे हुआ, इसको मैप में बताता हूँ, ज़्यादा ठीक रहेगा। देखिए ये मैप एक बार पहले रिकॉल कर लें। देखिए आप जानते हैं कि जो सत्याग्रह मूवमेंट हुए, सबसे पहले तो हुआ वो जब 1915 गांधी जी जब इंडिया में लौट के आए तो 15 में आए, इसके बाद में 16 में खेड़ा के अंदर, सॉरी 16 के अंदर चंपारण बिहार, पहले भी बता चुका हूं, इसको थोड़ा सा याद रखना। ये 16 एंड 17 है ना, मैंने आपको 17 वाला लॉजिक भी दिया था, तो कई बुक्स में आपको 17 मिलेगा तो कंफ्यूजन नहीं होना है। 17 के अंदर खेड़ा गुजरात, और सेम वही 19 के 18 के अंदर भी गुजरात, और 19 के अंदर रॉलेट एक्ट। अब समझने वाली बात है, इसके अंदर आपको मैप थोड़ा याद रखना है। बिहार आप हाईलाइटेड कर देंगे, बिहार के अंदर आपको हाईलाइटेड करना है ये प्लेस, ठीक है। बिहार और नेपाल की जो बॉर्डर है उसके थोड़ा सा बिहार वाली साइड में आपको मार्क करना है चंपारण। अहमदाबाद आपको यहाँ दिख रहा होगा, ये मैंने येलोइश कलर का जो डॉट दिखाया है दैट इज अहमदाबाद। और अगर आप खेड़ा देखेंगे तो यहाँ पर ये खेड़ा, ठीक है, अहमदाबाद के जस्ट नीचे। अच्छा, समझने वाली बात है इसमें गुजरात के मैप, मतलब आपसे अगर इंडिया का मैप पूछेगा और ये सत्याग्रह मूवमेंट्स पूछेगा, कुछ फ्रीडम मूवमेंट्स पहुंचे पूछेगा। तो तुम जानते हो गुजरात के अंदर चार मूवमेंट हुए हैं। अहमदाबाद हुआ है, फिर आपके खेड़ा के अंदर सत्याग्रह दोनों, इसके बाद में आपका बारदोली हुआ है सत्याग्रह मूवमेंट, और एक डांडी हुआ है, ठीक है। ये चार चीज़ें आपके पूछता है बेटा गुजरात से, और चौरा चौरी ये भी हम पढ़ेंगे आगे आने वाले लेक्चर्स में, और चंपारण। देखो गुजरात वाला कैसे याद करेंगे आप, सीक्वेंस देख लीजिएगा, सबसे ऊपर ही ऊपर अहमदाबाद, ये सारे सीक्वेंस में देखिए, अहमदाबाद से नीचे जाएंगे तो खेड़ा, खेड़ा के नीचे जाएंगे तो बारदोली, बारदोली के नीचे जाएंगे तो डांडी, इस सीक्वेंस में है ये। कैसे याद रखेंगे, एक बीडी, ठीक है, एक बीडी से इसको आप याद कर सकते हो, वैसे याद नहीं वो वाला है, <laughs> बीडी नहीं है, मतलब आप इसको याद करने का एक छोटा सा ट्रिक है कि आप अहमदाबाद, खेड़ा, बारदोली एंड डांडी, ये जो मैप के अंदर आपको याद करना है तो आप इस तरह से इसको याद कर सकते हो, ठीक है। ये है सत्याग्रह मूवमेंट। डांडी मार्च में क्या हुआ था वो हम देखेंगे आगे आने वाले लेक्चर्स में। चलो और क्या देखा फिर हमने, हमने रॉलेट एक्ट के बारे में देखा कि गांधी जी किस तरह से इस एक्ट को बिल, मतलब कौन सा बिल कहते हैं, ब्लैक बिल कहते हैं, और कैसे लोगों ने इसका एक तरीके से अपोज किया। जब अपोज किया इसके एक्ट के अंदर तो जलियांवाला बाग इंसिडेंस हुआ और उसके अंदर बहुत सारे लोग मारे गए। क्या क्या हो रहा था तुम्हें पता ही है, मार्शल लॉ इसमें इम्पोज कर दिया गया था। सत्याग्रहीज ने जलियांवाला बाग इंसिडेंट्स को हर जगह पर एक तरीके से मतलब उसके अगेंस्ट में चले गए। गांधी जी को जब वॉयलेंस यहाँ दिखा तो गांधी जी ने सत्याग्रह मूवमेंट जो था उसको एक तरीके से कॉल ऑफ कर दिया। जलियांवाला बाग इंसिडेंट्स, सॉरी जलियांवाला बाग इंसिडेंट्स के अंदर जब उनको वॉयलेंस दिखा तब उन्होंने ऐसा किया, ठीक है। इसके बाद खिलाफत इश्यूज, खिलाफत इश्यूज के अंदर भी मैंने तुम्हें बताया था कि कैसे इस्लामिक वर्ल्ड के अंदर जो खलीफाज होते हैं उन्होंने उनके ऊपर जब उनको हटा दिया गया था, टर्किश एम्पायर के हटा दिया गया था वर्ल्ड वॉर वन के अंदर जब वो हारे, तो कैसे वो एक रूमर फैल गया कि हर जगह से अब खलीफाज को हटा दिया जाएगा। यहाँ पर लोग डर गए। शौकत अली, मोहम्मद अली ने ये मुस्लिम लीग के अंदर डिस्कस किया गया, गांधी जी के थ्रू खिलाफत कमेटी बनाई और उसके अंदर फिर गांधी जी को लगा बहुत अच्छी अपॉर्चुनिटी है और फिर उन्होंने मिलकर के एक तरीके से इन्होंने आ, साथ में आ गए ये नागपुर सेशन के साथ। क्या हुआ था ये बात तुम्हें हम लास्ट लेक्चर में बता चुके हैं, वो छोटा सा एक रिकैप था। आगे ये non cooperation movement आखिर था क्या, जो दिसंबर 1920 में इन्होंने स्टार्ट किया और 21 के अंदर, जनवरी 21 के अंदर कैसे ये एप्लीकेबल हो गया। चलिए शुरुआत करते हैं। गांधी जी ने ये जो नॉन कॉपरेशन खिलाफत मूवमेंट है, मैंने कहा non cooperation movement, non कॉपरेशन मूवमेंट जो है वो दिसंबर 1920 में कन्विंस कर लिया गया है नागपुर सेशन के अंदर जो अपनी इंडियन नेशनल कांग्रेस थी उसे, उनके लीडर्स को, और फिर मिल, मिलकर के इन्होंने क्या किया है, जनवरी के अंदर खिलाफत मूवमेंट स्टार्ट किया। ये non cooperation movement क्या था? Non cooperation movement के अंदर दो चीज़ें की थी इन्होंने। कहा गांधी जी की नीड थी, अब जब जलियांवाला बाग इंसिडेंट हुआ और वो हार गए, हम कॉल ऑफ करना पड़ा, तो गांधी जी को लगा कि ऐसे तो ये छोटे-छोटे मूवमेंट हम करते रहेंगे तो ऐसे तो जीतेंगे नहीं, वी वांट मास मूवमेंट, और उसके लिए हिंदू मुस्लिम को एक आना चाहिए जो आ चुके थे। चलो, non cooperation movement में हुआ क्या? Non cooperation movement में जो डिमांड रखी गई वो थी स्वराज की डिमांड। सबसे पहली डिमांड थी स्वराज। स्वराज का मतलब होता है बेटा अपना, हर एक चीज़ में अपना खुद का राज होना चाहिए, मतलब खुद का एडमिनिस्ट्रेशन होना चाहिए। दूसरा, ये जो भी खिलाफ, खिलाफत इश्यूज हैं या खिलाफत, अ, कमेटी के जो डिमांड्स हैं उनको पूरा किया जाए। इन दो नीड्स को लेकर के, इन दो डिमांड्स को लेकर के गांधी जी बढ़ रहे थे नॉन कोऑपरेशन की तरफ। इवन उन्होंने ये भी कह दिया ब्रिटिशर्स को कि भैया अगर तुम non cooperation movement को, मतलब हमारी ये जो दो डिमांड्स हैं स्वराज वाली और खिलाफत इश्यूज वाली, अगर इसको सॉल्व नहीं करोगे तो हम ये सिविल डिसोबीडियंस में भी बदल सकता है, ऐसा इन्होंने कहा। गांधी जी ने एक किताब लिखी जिसका नाम था हिंद स्वराज। क्या था किताब का नाम? हिंद स्वराज। उन्होंने अपनी बुक में बताया, बहुत अच्छी चीज डिक्लेयर करी उन्होंने कि ब्रिटिशर जो हम पे रूल कर रहे हैं वो सिर्फ इसलिए रूल कर रहे हैं क्योंकि हम उन्हें मौका दे रहे हैं। अगर उन्हें हम कॉपरेट करना बंद कर दें तो गांधी जी इस बात के लिए श्योर थे कि ब्रिटिशर्स हम पे रूल नहीं कर पाएंगे कभी भी। इसी चीज़ को इन्होंने मेंशन किया अपनी बुक में, हिंद स्वराज नाम था उस बुक का, और ये पब्लिश हुई थी 1909 में। ठीक है, याद रहेगा, इंपॉर्टेंट है, याद रख लेना। आगे देखो, गांधी जी ने कहा काफी अच्छे से कि if Indians refuse to cooperate British would rule collapse within a year. मतलब ब्रिटिश जो शासन है वो एक साल से कम में ही खत्म हो जाएगा अगर इंडियन उनको सपोर्ट करना बंद कर दे तो। इसी आइडियोलॉजी के साथ, इसी थॉट के साथ कई जगह पर ये जो मूवमेंट था non cooperation movement for Swaraj, Swaraj and for solving the Khilafat issue, इन दो पॉइंट्स को दिमाग में रखते हुए ये सारी चीजें एक्चुअली सामने आई। कौन सी चीज? Non cooperation movement. Non cooperation movement की दो चीजें थी। स्वराज तो बेसिकली जो हिंदुओं का चल रहा था, और खिलाफत जिसमें उन्होंने कन्विंस किया था शौकत अली, मोहम्मद अली जो थे, जिस तरह से उनको साथ में लाया गया था तो उनका भी तो कुछ होगा नीड, तो वो यही नीड था कि खिलाफत जो इश्यूज हैं उनको सॉल्व कर दिया जाए। इन दो इंटेंशंस के साथ एनसीएम जो था उसको चालू किया गया। अब ये जो एनसीएम था, मतलब non cooperation movement जो था, इस मूवमेंट को कई सारी स्टेजेस के अंदर देखा जा सकता है, अनफोल्ड किया जा सकता है। लोगों ने इनिशियली क्या किया, non cooperation movement के अंदर सबसे पहले तो उन्होंने अपने टाइटल्स देना शुरू कर दिया गवर्नमेंट्स को, उनके जो दिए हुए अवार्ड्स थे इंडियंस ने, स्पेशली इंडियंस ने अपनी नाराज़गी उन लोगों को दिखाने के लिए अपने टाइटल्स, टाइटल्स का मतलब होता है जैसे अपन बोलते हैं ना किसी को हम टाइटल दे देते हैं सर, महाराज या फिर और भी जैसे बापू, ठीक है। तो ये जो टाइटल्स थे इन टाइटल्स को उन्होंने लौटाना शुरू किया और जितने भी अवार्ड्स मिले हुए थे गवर्नमेंट, ब्रिटिश गवर्नमेंट के थ्रू इंडियंस को, वो अवार्ड भी इन्होंने उनको देना शुरू किया। एक तरीके का ये बहुत ही पोलाइटली दे वर एक्चुअली अपोजिंग कि हम आपकी जो भी रूल्स रेगुलेशंस हैं उनसे हम खफा हैं। आगे देखिए, कई जगह पर बॉयकॉट किया जाना शुरू किया गया, रिफ्यूजल। अच्छा, यहाँ पे सिविल सर्विसेज का बॉयकॉट हुआ सबसे पहले। तो सिविल सर्विसेज क्या होते हैं वो देखिए। जो भी ब्रिटिश गवर्नमेंट के अंदर काम कर रहे थे लोग, वो सारे सिविल सर्वेंट्स थे, ठीक है। जो भी सिविलियंस को एडमिनिस्ट्रेट करने का काम कर रहे थे वो सिविल सर्वेंट्स थे। तो मैक्सिमम लोगों ने जो भी गवर्नमेंट सर्विसेज थी उसका बॉयकॉट करना शुरू किया। बॉयकॉट का मतलब refusal to deal and associate with the people और to participate in the activity और बाय और use the things as a form of protest. क्या आप खरीदना बेचना छोड़ दो, आप पार्टिसिपेट करना छोड़ दो, डील करना छोड़ दो, एसोसिएट ना हो आप लोगों के साथ भी, साथ ही साथ किसी भी तरीके की एक्टिविटी में पार्टिसिपेट आप जब नहीं करते तो दैट इज कॉल्ड बॉयकॉट। तो सिविल सर्विसेज का बॉयकॉट होना शुरू हुआ, सरेंडर कर दिया गया टाइटल्स, रिवॉर्ड्स, ये मैंने आपको बताया। इसके अलावा बॉयकॉट किया गया आर्मी को, पुलिस को, कोर्ट्स को, लेजिस्लेटिव काउंसिल्स को, स्कूल्स को एंड फॉरेन गुड्स को। All such things has been boycotted by the Indians. क्यों? क्योंकि नहीं चाहते थे किसी भी तरीके से वो लोग गांधी जी की बात तो मान ही रहे थे और गांधी जी ने कहा कि आप इनको सपोर्ट नहीं करोगे तो कितने दिन जिएंगे, ठीक है भाई, मान ली बात। तो बॉयकॉट करना शुरू किया गया army, police, courts, legislative council, schools and foreign goods. The government, अब जब गवर्नमेंट को ये सारी चीजें पता चली तो ब्रिटिश गवर्नमेंट तो होगी नाराज, गवर्नमेंट हुई नाराज, और इन्होंने क्या किया, इन्होंने इस मूवमेंट को रिप्रेस करना शुरू कर दिया। गांधी जी के इस मूवमेंट को उन्होंने रिप्रेस करना शुरू किया। सेम वही प्रोसेस जैसे सत्याग्रह मूवमेंट में इन लोगों ने आ, किया था ना, सत्याग्रह मूवमेंट के अंदर जैसे जलियांवाला बाग इंसिडेंट्स किया, तो ऐसे ही यहाँ पर भी इन्होंने प्रोटेस्ट, इसको रिप्रेस करना शुरू किया। अब लेकिन इसके पैरेलल गांधी जी और शौकत अली जो थे ये अपनी इस मूवमेंट को पूरे लोगों तक फैलाने की कोशिश कर रहे थे, ठीक है, हर जगह पर। मैं थोड़ा सा बैक चला गया हूं अभी, तुम जानते हो, दोबारा सुनना ना, non cooperation movement के साथ में मैं बता रहा हूं ये चीज़। जब खिलाफत कमेटी साथ में आ गई और इन्होंने क्या किया था, गांधी जी ने और शौकत अली ने खिलाफत कमेटी जब बना ली थी तो उसके जस्ट बाद से सिविल डिसॉ, मतलब जो ऐसे समझो 1915, 16, 17, 18, 19। इस 19 के बाद 1920 तक, 1920 में दो चीजें याद रखना कि non cooperation movement आ गया था। बट non cooperation movement में हुआ क्या क्या था उसको already they have started in 1920 और 21 में इन्होंने non cooperation Khilafat movement launch किया था, ठीक है। इस दौरान क्या हुआ है, इन बिटवीन क्या हुआ है, तो इन बिटवीन समर 1920 के अंदर लोगों को इस पॉपुलर मूवमेंट के अंदर इन्होंने मोबिलाइज करना शुरू किया। भाई देखो हम ऐसा ऐसा करने वाले हैं, आप हमें सपोर्ट करोगे कि नहीं करोगे। इस तरह के गांधी जी और शौकत अली ने लोगों को क्या किया, एक तरीके से कनेक्ट किया अपने साथ, मोबिलाइज किया। बट जो मैक्सिमम कांग्रेस के लीडर्स थे इस बात के वो अगेंस्ट में थे, कुछ लोग इसके अगेंस्ट में थे, बड़े लीडर्स इस मूवमेंट के अगेंस्ट में थे। क्यों? क्योंकि वो जानते थे कि non cooperation movement से जितना थोड़ा बहुत भी हमें मिला है, ब्रिटिशर से एडमिनिस्ट्रेशन में पार्ट करने का जितना भी हमें मौका मिला है, वो भी वापस से छिन सकता है। क्योंकि non cooperation movement का मतलब है कि एडमिनिस्ट्रेटिव जो भी एक्टिविटीज़ होगी उसमें हमारा कोई भी इन्वॉल्वेंस नहीं होगा। सो, जैसे ये लोग अभी आ, मान के चलें जिस तरीके से non cooperation movement करने जा रहे थे उसमें इनका एडमिनिस्ट्रेशन, एडमिनिस्ट्रेशन जो था लगभग ख़त्म होने वाला था। तो ऐसे में बहुत सारे जो कांग्रेस के लीडर्स थे उन्होंने कहा कि ऐसा तो नहीं होना चाहिए। तो देखो भाई क्या हुआ, और ऐसा क्यों? क्योंकि इस मूवमेंट के अंदर बॉयकॉट करना था इलेक्शंस को। काउंसिल इलेक्शंस मतलब जो 1935, 1919 ये जो दो लॉ बने थे, द इंडियन गवर्नमेंट एक्ट 1919 और इंडियन गवर्नमेंट एक्ट 1935, क्या थे ये बता दूंगा आगे। इसके अंदर इन्होंने जो इनको अथॉरिटीज मिली थी काउंसिल इलेक्शंस की, उनको भी इनको क्या करना था, एक तरीके से, अ, हटाना था। और ये इलेक्शन जो होने वाले थे वो नवंबर 1920 में होने वाले थे, इस बात के लिए एश्योर्ड थे। और कांग्रेस नहीं चाहती थी कि ऐसा हो, क्योंकि अगर ऐसा ये स्टार्ट कर देंगे तो इनको रिफ्यूज़ करना पड़ेगा इस काउंसिल इलेक्शन को। अभी जो non cooperation movement हुआ वो लोग कुछ नाराज हैं, लेकिन ये मूवमेंट होगा। ये मूवमेंट कैसे हुआ? ये मूवमेंट हुआ चार स्टेजेस में। पहला स्टेज है सबसे पहले मिडिल क्लास, इसको हम पढ़ें अगर non cooperation movement को, that was just a kind of brief intro, और ये है थोड़ा डिटेल इंट्रो कि non cooperation movement को चार स्टेजेस में हम पढ़ सकते हैं। पहला स्टेज है मिडिल क्लास, दूसरा स्टेज है कि कैसे पेजेंट्स ने रूरल एरियाज में और कैसे ट्राइबल्स ने, जो इनका ट्राइबल एरिया है वहां पे, और प्लांटेशन वर्कर्स ने किस तरह से इन मूवमेंट्स के अंदर पार्टिसिपेट किया। तो आप सीधे सीधे सिंपल सी बात है, टाउन्स में कैसे हुआ, विलेजेस में कैसे हुआ, ट्राइब्स में कैसे हुआ और प्लांटेशन वर्कर्स ने कैसे इस मूवमेंट में, non cooperation movement में पार्टिसिपेट किया, इसको हम यहां पर ऐसे समझ सकते हैं। तो we have four different aspects for this and one by one we will discuss about. तो सबसे पहले अगर हम बात करें पहले वाले स्टेज की, मिडिल क्लास ने कैसे इसमें पार्टिसिपेट किया। मूवमेंट के अंदर कैसे पार्टिसिपेट हुआ है, टाउन्स में कैसे पार्टिसिपेट हुआ है, मिडिल क्लास के थ्रू, इसको हम डिस्कस करने वाले हैं। तो ये जो non cooperation movement था, इसकी शुरुआत हुई नॉन कॉपरेशन खिलाफत मूवमेंट 1921। ठीक है, याद रखें अगर आ जाता है non cooperation movement और अगर उसमें 1920 नहीं है, अगर ऐसा नहीं है तो you will go with January 1921, क्योंकि नागपुर सेशन में इसको अप्रूवल मिला था। शुरुआत भी बोल सकते हो, लेकिन actually officially non cooperation Khilafat movement की शुरुआत जनवरी 1921 में हुई थी। तो इस मूवमेंट की, नॉन कॉपरेशन खिलाफत मूवमेंट की शुरुआत जनवरी 1921 में हुई है। और देखो क्या हुआ है भैया, अलग-अलग सोशल ग्रुप्स ने पार्टिसिपेट किया इस मूवमेंट में अलग-अलग तरीके से, अपने अपने एस्पिरेशंस के साथ में। Maximum different communities, different people has taken part according to their self and all joined the movement for Swaraj, but it means different things to different people. हर एक व्यक्ति ने स्वराज के पॉइंट ऑफ व्यू से, हर कोई चाह रहा था कि हमारा ही हम पे रूल होना चाहिए। स्वराज को दिमाग में रखते हुए all the people has initiated that we should also join the join this movement. And जो खलीफाज हैं उनको जो फियर है, मतलब जो खिलाफत कमेटी को टेंशन्स हैं, उन टेंशन्स को दूर करने के लिए भी लोगों ने इसको ज्वाइन किया। लेकिन एक और चीज याद रखें कि all the people has joined this movement for different things, different purposes. The movement started with the middle class participation in the cities or towns, how they have taken participation. Thousands of the students left the government, uh, controlled schools and colleges. Maximum जो schools थे, maximum जो college थे, जो youth था, they have left. आपको ध्यान होगा काशी विद्यापीठ और जामिया मिलिया, काशी विद्यापीठ और जामिया मिलिया, ये मुस्लिम यूनिवर्सिटी एंड ये हिंदू यूनिवर्सिटी, इनमें चले गए लोग, इनकी यूनिवर्सिटीज को छोड़ करके, इनकी कॉलेजेस को छोड़ करके, अंग्रेजों के कॉलेजेस को छोड़ करके हिंदू लोग तो काशी विद्यापीठ में पढ़ने चले गए और मुस्लिम्स जामिया मिलिया में चले गए। स्कूल्स की बात थी तो छोटे-छोटे जो पाठशालाएं होती थी, गुरुकुल्स होते थे, वहां जाके बच्चों ने स्टडी करना शुरू कर दिया। और क्या हुआ, टीचर्स ने और जो हेडमास्टर्स थे उन्होंने भी रिजाइन कर दिया कि भैया तुम्हारी नौकरी तुम संभालो, तुमसे कोई मतलब नहीं है हमें। लॉयर्स ने भी अपनी जो लीगल प्रैक्टिसेस हैं उनको करना बंद कर दिया। लॉयर्स ने भी अपनी लीगल प्रैक्टिसेस को बंद कर दिया। लगभग 150 लॉयर्स, जिसमें मोतीलाल नेहरू हैं और ऐसे बहुत सारे नामी नाम हैं, उन्होंने क्या किया, अपनी जो प्रैक्टिसेस थी उनको मतलब बंद कर दिया। लॉयर थे वो और दे हैव लेफ्ट और they have They have actually gave up their legal practices. जो भी उनके लॉ चल रहे थे उन लॉज के अंदर उन्होंने प्रैक्टिस बंद की। और जमनालाल बजाज जो नाम है इसमें, जमनालाल बजाज, जमनालाल बजाज ने ये जो भी लॉयर्स थे 150 लॉयर्स ने जिन्होंने काम करना बंद किया था, तो जमनालाल बजाज ने क्या किया था, उन्हें फंडिंग करी थी कि ठीक है तुम ये काम यहाँ पे प्रैक्टिस छोड़ो इनकी, तुम्हें जो भी फाइनेंशियल हेल्प चाहिए तो आई विल डू दैट, ठीक है। उस टाइम पर इन्होंने लैक्स में इनकी मदद की थी, इन 150, अ, पीपल की जिन्होंने ये लॉयर का जो भी वर्क है, प्रैक्टिस है, उसको छोड़ा था, जस्ट टू शो कि वो कितने ज़्यादा डिससेटिस्फाइड हैं with their actually activities. Okay, अभी जो काउंसिल इलेक्शंस थे, अब मैंने तुम्हें बताया कि नवंबर 1920 में ये जो इलेक्शंस होने वाले थे, जिसके कारण ही कुछ लोग ऐसे भी थे इनमें से जो बॉयकॉट कर रहे थे, जो नहीं करना चाह रहे थे लीडर्स, उसमें भी कुछ ऐसा ही हुआ। देखिए क्या हुआ, the council elections were boycotted in the most provinces except Madras. Madras को छोड़कर के जितनी भी प्रोविंसेस थी, दो चीजें होती है बेटा, एक होती है प्रोविंसेस, एक होती है प्रिंसली स्टेट्स। प्रोविंसेस वो होती है जो बॉर्डर डिसाइड होती है और ब्रिटिशर के टोटल कंट्रोल में होती है। प्रोविंसेस तो ये है, और प्रिंसली स्टेट्स वो होती है जहां पे आज भी राजा काम कर रहा होता है, रूल कर रहा होता है। तो यहाँ पे जो प्रोविंसेस थी, मतलब जिनकी बॉर्डर डिसाइड थी और जहां पर गवर्नमेंट ऑफ ब्रिटेन वो वर्क कर रही थी, या ब्रिटिश इंडिया की जो गवर्नमेंट वहां पे काम कर रही थी, रूल कर रही थी, वो प्रोविंसेस थी। तो केवल मद्रास को छोड़ दो, बाकी सारी प्रोविंसेस में काउंसिल इलेक्शंस को बॉयकॉट कर दिया गया था। यहाँ पे काउंसिल इलेक्शंस हुए थे, मद्रास ने उनको साथ नहीं दिया था। आगे चल के, where the Justice Party and the party of non Brahmins felt that the entering in council helped them to gain some power that usually only Brahmins enjoyed. तो इसका मेन जो इंटेंशन था वो ये था कि जहाँ पे जो जस्टिस पार्टी थी, उस पार्टी के अंदर जो नॉन ब्राह्मण्स थे उनको ये लगता था कि अगर वो काउंसिल, अ, काउंसिल के अंदर आ जाएंगे और वो जीत जाएंगे कुछ सीट्स, तो जो केवल पहले ब्राह्मण्स ही इंजॉय कर रहे हैं कुछ ऐसी पावर जो ब्रा-, केवल ब्राह्मण्स को दी जा रही है, वो पावर ये लोग भी यूज़ कर पाएंगे। इस थॉट के साथ उन्होंने, अ, काउंसिल इलेक्शंस को बॉयकॉट नहीं किया और उसमें पार्टिसिपेट किया। ठीक है, कहाँ पड़ता है? मद्रास। मद्रास का अभी मॉडर्न नेम क्या है कमेंट बॉक्स में मुझे ज़रूर बताना। अब हुआ क्या, जब इतना लोगों ने जॉब छोड़ दी है, टाइटल्स लौटा रहे हैं, साथ ही साथ जो भी लोग हैं इंगेज हैं इसके अंदर, लोग, लोग जैसे स्कूल्स नहीं जा रहे हैं, कई सारी चीज़ें, इन सब के कारण क्या हुआ, कुछ इकोनॉमिकल नुकसान हुआ किसको, ब्रिटिश गवर्नमेंट को। क्या क्या हुआ, जब हर एक चीज़ का बॉयकॉट किया जा रहा है तो उसमें फॉरेन गुड्स भी सबसे प्रायर थे।
फॉरेन गुड्स को सबसे प्रायर रखा गया था, सबसे ऊपर रखा गया था कि ठीक है, non cooperation movement में आम जनता कैसे पार्टिसिपेट करेगी कि फॉरेन क्लोथ्स फॉरेन गुड्स को क्या करेगी, परचेज ही नहीं करेगी, बॉयकॉट कर देगी। बॉयकॉट कर मतलब है एक तरीके से उनको किसी भी तरीके से ना तो यूज़ करेगी ना यूज़ करने देगी। इधर लीकर शॉप्स जो थी उनको भी एक तरीके से बंद कर दिया गया, उसके खिलाफ भी मतलब बहुत सारे लोग चले गए, दुकानों के बाहर मतलब नारे लगाने लग जाते थे, उनको शट करवा देते थे कुल मिलाकर के। पिकल्ड का मतलब उनको बंद करवा देते थे। साथ ही साथ जितने भी फॉरेन क्लोथ्स थे उनको आग के हवाले डाल देते थे। जित मतलब बोलते हैं ना, आपने सुना भी होगा इसके बारे में कि फॉरेन क्लोथ्स को जला दिया जाता था चौराहे पर या इस तरह से, क्योंकि वो चाहते थे एक तरीके से बहुत ही पोलाइटली खरीद लिया, खरीदने के बाद उसको जला दिया। ये एक बहुत बड़ा एक तरीके का पॉजिटिवली और साइलेंटली अपना प्रोटेस्ट है जो कि ये कर रहे थे। ठीक है, कौन कर रहे थे? आम जनता ऑफ इंडिया। इससे क्या हुआ, ब्रिटिश गवर्नमेंट की जो इकोनॉमी है उसका काफ़ी, उसके ऊपर काफ़ी नेगेटिव इंपैक्ट पड़ा। अगर मैं इन दो सालों की बात करूं, 1921-22 की बात करूं, तो इकोनॉमी जो थी ब्रिटिश गवर्नमेंट की वो 122 करोड़ से लेकर मतलब 102 करोड़ से 57 करोड़ तक आ गई। मतलब इतना ड्रॉप हो गया इनकी इकोनॉमी में, 102 करोड़ से 57 करोड़ तक ये आ गई, इतना ड्रॉप। सो मान के चलो इस बात से जो अंग्रेज होंगे वो तो नाराज हो जाएंगे। और क्या किया कि जो भी मर्चेंट्स थे, जो भी ट्रेडर्स थे, उन्होंने रिफ्यूज कर दिया कि भैया फॉरेन गुड्स में हम ट्रेड ही नहीं करेंगे। क्यों? क्योंकि पहले तो उनको फायदा इसी से तो हो रहा था ब्रिटिशर्स को, तो उन्होंने ही मना कर दिया कि भैया ट्रेड ही नहीं करेंगे, तुम जानो तुम्हारा काम जाने, हमें कोई मतलब ही नहीं है तुमसे, हमारे तुम हमारा और तुम्हारा रिलेशन ही नहीं है, ना तो तुम्हारा सामान बेचेंगे ना खरीदेंगे। जब ये तभी पॉसिबल होता है बेटा जब सबके मन में एक जैसा कॉमन फीलिंग हो अपने देश के लिए, तो वही चीज़ यहाँ पर भी हुई। लोगों ने इंपोर्टेड जो गुड्स थे, मतलब जो भी क्लोथ्स थे, बाहर से जो सामान आता था उसको पहनने से मना कर दिया, उसके अगेंस्ट में चले गए। इसका फ़ायदा ये हुआ कि जो प्रोडक्शन हो रहा था इंडियन टेक्सटाइल मिल्स में या हैंडलूम्स में, उनसे उनका प्रोडक्शन बढ़ गया। इससे बढ़ने से क्या हुआ, इंडियन लोगों ने वही क्लोथ्स पहनना शुरू कर दिया और कहीं ना कहीं इससे दो फायदे हुए। पहली चीज़, जो बॉयकॉट ही कर रहे थे that was actually having the support from the common people as well as जो भी ये जो टेक्सटाइल मिल्स में काम करने वाले लोग थे इनका प्रोडक्शन बढ़ा, तो इनका आमदनी भी बढ़ा। तो दिस वॉज गोइंग गुड, सब कुछ अच्छा चल रहा था, बट कुछ प्रॉब्लम्स यहाँ आना है। अब देखिए क्या क्या प्रॉब्लम्स आती है, इसके बारे में बात कर लेते हैं थोड़ी सी। प्रॉब्लम तो ज़्यादा ऐसे आई कि जब इतनी सब कुछ चीज़ें हुई और लोगों ने फॉरेन क्लोथ्स को पहनने से मना कर दिया, वो जान गए, लेकिन ये जो मूवमेंट था ये स्लो डाउन हुआ बिकॉज जैसे फॉरेन क्लोथ्स जो थे वो काफ़ी चीप रेट में आते थे, इंडस्ट्रियलाइजेशन आ चुका था ब्रिटेन में, तो सारी चीज़ें मशीन से बनाते थे, और हमारे यहाँ पर जो काम होता था वो सारा हाथ से होता था, दिख रहा होगा तुम्हें।
और जब हाथ से इतनी मेहनत हो रही है और कोई चीज़ बनाई जा रही है तो उसका जो कॉस्ट आएगा वो ज़्यादा आएगा। तो खादी के जो क्लोथ्स थे वो एक्सपेंसिव होते थे कॉटन मिल से, और जो गरीब आदमी होता था वो अफोर्ड ही नहीं कर पाता था, इसलिए उसको फॉरेन क्लोथ्स को क्या करना पड़ा, ज़्यादा लॉन्ग टाइम तक, एक लंबे समय तक वो उसको बॉयकॉट नहीं कर पाया। और कुछ रीज़न अब हम बात कर रहे हैं कि कैसे धीरे धीरे ये जो मूवमेंट था ये सिटीज़ के अंदर स्लो डाउन होने लगा। क्यों? पहली चीज़ तो ये कि जिन क्लोथ्स का हम बॉयकॉट कर रहे हैं वो सारे क्लोथ्स काफ़ी एक्सपेंसिव, सॉरी हाँ, जिनका बॉयकॉट कर रहे हैं वो तो सस्ते हैं, और जो हम उनके एक तरीके से ऑल्टरनेटिव ले रहे हैं वो क्लोथ्स काफ़ी महंगे थे, इसलिए सारे लोग ज़्यादा लंबे टाइम तक उनको बॉयकॉट नहीं कर पाए। दूसरी चीज़, जो इंडियन इंस्टीट्यूट्स थे, मैंने कौन कौन से बताए थे, काशी विद्यापीठ और जामिया मिलिया, ये जो यूनिवर्सिटीज़ थी ये सेटअप की गई थी। देखिए, the Indian institutes, no Indian institutes were set up in the place of the British ones. मतलब उनके कंपैरिजन में देखा जाए, ब्रिटिश इंस्टीट्यूट के कंपैरिजन में देखा जाए तो ये कहीं ना कहीं ज़्यादा सोफिस्टिकेटेड नहीं लगे लोगों को। स्टूडेंट्स ने वापस से, स्टूडेंट्स ने, टीचर्स ने रीजॉइन कर लिया गवर्नमेंट स्कूल्स एंड कॉलेजेस को, इनको छोड़ करके, क्योंकि ऑब्वियसली नाम से तुम्हें पता चल रहा होगा कहीं ना कहीं इनके पीछे का जो, हालांकि मैं क्रिटिसाइज नहीं कर रहा हूँ, बट यहाँ पर ये थोड़ा सा रिलीजियस डोमिनेटेड है, और जबकि ये इंस्टीट्यूट्स थे आज के टाइम की जैसी एजुकेशन इनको चाहिए थी सूट बूट वाली, वैसी एजुकेशन इनको मिल रही थी इन इंस्टीट्यूट्स में, और इंडियन इंस्टीट्यूट ऐसा कोई भी नहीं था। इस कारण से इन्होंने क्या किया, बाद में वापस से इसको ज्वाइन कर लिया। लॉयर्स ने भी वही वापस से वो गवर्नमेंट कोर्ट्स में चले गए, रिज्वाइन कर लिया उन्होंने। एंड इस तरह से जो non cooperation movement था उसने अपने आप को, अपनी प्रायोरिटी को लगभग वापस से खो दिया। These, these were the reasons के ये जो non cooperation movement था ये स्लो डाउन हुआ। सो फाइनली यही बात हुई कि जो मूवमेंट था ये non cooperation movement, ये टाउन्स के अंदर कहीं ना कहीं स्लो डाउन हुआ, और स्लो डाउन होने के कारण अनसक्सेसफुल हो गया। क्या क्या देखा एक बार जल्दी से फटाफट से रिकैप करते हैं, और तुम्हें इसके बारे में पता होना चाहिए, छोटे-छोटे क्वेश्चंस बनते हैं काफ़ी सारे, तो मैं तुम्हें बता रहा हूँ। सबसे पहले क्या हुआ मूवमेंट्स, मतलब किस तरह से मूवमेंट हुआ टाउन्स में, तो क्या हुआ, ये नॉन कॉपरेशन Khilafat मूवमेंट की शुरुआत होती है जनवरी 1921 के अंदर। दिसंबर के अंदर इनका नागपुर सेशन हुआ था, वहाँ पे इंडियन नेशनल कांग्रेस ने एक्सेप्ट किया था कि ठीक है भाई, मुस्लिम्स के साथ भी मिलकर कर लेंगे हम काम, जो भी है, जो भी उनकी प्रॉब्लम्स उनको भी सॉल्व करेंगे। स्वराज की डिमांड को लेकर के लोगों ने अलग-अलग तरीके से इस मूवमेंट के अंदर पार्टिसिपेट किया। सबका एक इंटेंशन था स्वराज एंड खिलाफत इश्यूज को रिजॉल्व करवाना। इस मूवमेंट के अंदर लोगों ने, मतलब बेसिकली ये मिडिल क्लास के साथ जब शुरुआत हुई तो मिडिल क्लास के लोग क्या कर सकते हैं, ज़्यादा से ज़्यादा जो स्टूडेंट्स हैं वो जॉब छोड़ सकते हैं, जो काम करने वाले लोग हैं सिविल सर्विसेज में वो अपनी सर्विसेज छोड़ सकते हैं। ऐसा ही किया लोगों ने और अपने टाइटल्स वगैरह लौटा दिए।
ठीक है, परचेज करना, सेल करना, ये सारी चीज़ें बंद कर दी फॉरेन गुड्स को। इसके कारण से ब्रिटिशर्स की जो इकोनॉमी थी उस पर काफ़ी ज़्यादा नेगेटिव इंपैक्ट पड़ा और ये जो नेगेटिव इंपैक्ट था उसको ब्रिटिशर्स ज़्यादा दिन तक झेल नहीं पाए। इसके कारण से उन्होंने टेक्निक्स निकालना शुरू कर दिया। बहुत चंड थे वो। तो देखो यहाँ पर मैंने आपको बताया था 150 lawyers has left their jobs, left their practices. Madras के अलावा सारे लोगों ने जो काउंसिल इलेक्शंस होने वाले थे नवंबर 1921 में, उसके अंदर भी पार्टिसिपेट नहीं किया था। अब तुम कहोगे सर ये तो 21 में स्टार्ट हुआ और आप कह रहे हो कि, अ, नवंबर 1920 के अंदर ये इन्होंने पहले ही इसको मना कर दिया। तो भैया मैंने तुम्हें कहा मैक्सिमम तो राजी थे, लेकिन कुछ राजी नहीं थे क्योंकि वो चाह रहे थे कि इसमें पार्टिसिपेट करें, और वो कुछ जो चाह रहे थे ना उनको भी कन्विंस कर लिया गया था। और ऑफिशियली इनका अनाउंसमेंट जो हुआ था वो हुआ था नागपुर सेशन में 1920। आगे चल के फॉरेन गुड्स का बॉयकॉट हुआ, उसके बाद लीकर शॉप्स को भी बंद कर दिया गया, बहुत ज़्यादा मतलब बॉन फायर्स में फॉरेन क्लोथ्स को डाल दिया गया। बॉन फायर्स तुम जानते होंगे, जैसे ये एक प्लेस होता है यहाँ पे आग लगाई जाती है और चीज़ें इसमें डाल दी जाती है, तो ऐसा ही कुछ हुआ। बॉन फायर में आग मतलब इन सारे कपड़ों को डाल दिया गया। ब्रिटिशर्स को काफ़ी ज़्यादा नुकसान हुआ, लगभग 120 करोड़ से 57 करोड़ तक इनका इकोनॉमी आ गया। मर्चेंट ट्रेडर्स ने भी रिफ्यूज़ कर दिया कि फॉरेन जो ट्रेड है हम उसको सपोर्ट नहीं करेंगे, ना खरीदेंगे ना बेचेंगे। इससे फ़ायदा ये हुआ कि हमारे यहाँ पर जो कपड़े की टेक्सटाइल्स थी, इंडियन मिल्स थी, उसको बूस्टअप मिला और लोगों ने इसको स्टार्ट किया एंड हैंडलूम्स भी काफ़ी ज़्यादा पॉपुलर हुए इस दौरान। बट प्रॉब्लम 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 वो ये थी कि काफ़ी महँगे थे, एक्सपेंसिव थे, क्योंकि हैंडमेड थे। हैंडलूम के अंदर जो भी चीज़ें मिलती है वो हैंडमेड मिलती है। खादी भी हैंडमेड था। इवन आज भी अगर आप खादी का एक रुमाल भी लेने जाते हो तो वो कहीं ना कहीं आपको, अ, थोड़ा महंगा पड़ेगा इंस्टेड जो दूसरे अपने रुमाल मिलते हैं उनसे, क्योंकि वो हैंडमेड है। हालांकि हमें खरीदना चाहिए, एटलीस्ट एक रुमाल तो हमें खरीदना ही चाहिए खादी का। अभी दिवाली के अंदर होगा क्या, खादी का एक मतलब आप कह सकते हो ना आउटलेट खुलेंगे बहुत सारी जगह पे, और उन स्टोर, स्टोर्स पर या फिर वो जो सेल्स होती हैं जहाँ पर, वहाँ से हमें कुछ ना कुछ खरीदना चाहिए, जिससे ये जो खादी से डिपेंडेंट या खादी के ऊपर डिपेंडेंट लोग हैं, कहीं ना कहीं इन लोगों को क्या हो, बेनिफिट मिले। इंडियन इंस्टीट्यूट्स इतने ज़्यादा कॉम्पिटिटिव नहीं थे, के वाई पी और जे एम के इक्वलेंट, मतलब they were not actually giving any kind of challenges to such institution जो कि ब्रिटिशर्स के थ्रू सेटअप किए गए थे। इस कारण से लोगों का इंटरेस्ट इनमें धीरे धीरे, कुछ दिन तो जोश रहा, उसके बाद छोड़ दिया। स्कूल्स के अंदर अब कितने दिन तक ये घर बैठे रहते लोग, तो सभी लोग वापस से अपने जॉब्स पर आ गए। तो इस तरह से जो मूवमेंट था टाउन्स के अंदर तो सक्सेसफुल नहीं हो पाया। अब हम पढ़ेंगे कैसे ये जाके दूसरे लेवल्स पे, जैसे कॉन्ट्री साइड में क्या हुआ, इसके साथ में, अ, कॉन्ट्री साइड के अलावा जो भी ट्राइबल ग्रुप्स हैं वहाँ पर क्या हुआ, इसके साथ में ट्राइबल ग्रुप्स के अलावा वो जो अपन कहते हैं ना, अ, क्या था, कॉन्ट्री साइड था, ट्राइबल ग्रुप था, और इसके अलावा था आपके भूल रहा हूं मैं, देखो एक बार। और तीसरा जो चौथा वाला जो पॉइंट है, ट्राइबल ग्रुप, स्लिप हो जाता है दिमाग से। टाउन्स था, ट्राइबल्स था, इसके अलावा कॉन्ट्री साइड था, हाँ प्लांटेशन, प्लांटेशन था, ठीक है। पढ़ाते पढ़ाते कई बार थोड़ा सा दिमाग स्लिप हो जाता है। देखो भाई, टाउन्स में क्या हुआ वो हम देख चुके हैं, कल हम देखेंगे कॉन्ट्री साइड में क्या होगा, फिर ट्राइबल ग्रुप्स के बारे में भी कल ही देख लेंगे और प्लांटेशन वर्कर्स के बारे में भी देख लेंगे। छोटा छोटा हिंट दे देता हूं, यहां पर एक पर्सन होगा जो कॉन्ट्री साइड में लोगों को अवेयर करेगा, यहां पर भी एक पर्सन होगा, इसका नाम तो बहुत ही फेमस है, तुम्हें याद भी आ जाएगा अगर आप कार्टून देखते हो तो। और प्लांटेशन वर्कर्स के साथ भी सेम ऐसा ही किस्सा, ठीक है। तो ये चार मूवमेंट होंगे, तो इन चारों को अपने को देखना है। मिलते हैं नेक्स्ट लेक्चर में, इसके आगे डिस्कस करते हैं कि कैसे ये वर्क करेगा आगे और कैसे ये अनसक्सेसफुल होगा और इसके बाद से कौन से दूसरे मूवमेंट होंगे, इन सब के ऊपर बात करेंगे नेक्स्ट लेक्चर में। तब तक के लिए बने रहे चैनल के साथ। मिलते हैं, कोई डाउट आए तो पूछते हैं हमसे। बेटा पूछा तो करो, पूछते ही नहीं हो आप लोग। क्वेश्चंस पूछने ज़रूरी हैं क्योंकि ये मैं बोल रहा हूँ सब्जेक्टिव क्वेश्चन से आएगा हंड्रेड परसेंट। तो आप इससे जुड़े हुए जो भी क्वेश्चंस हैं, जो भी ट्रिक्स आपको जानना है, तो प्लीज़ टेलीग्राम चैनल के थ्रू हमें टेक्स्ट करें। आप पर्सनली मुझे भी टेक्स्ट कर सकते हो, so that we can help you. Thank you so much for joining the class. मिलते हैं नेक्स्ट लेक्चर में।